Hello everyone, welcome again to learn with dritiman. Last video हमने किया था अधिगम का, जो कि Unit 4 का ही था, और उसके बाद मैंने आपको बताया था मोटिवेशन, अभिप्रेरणा से संबंधित टेस्ट होगा। तैयारी आप बहुत अच्छे से कर रहे हैं और आज भी बहुत अच्छे से करके आए हो, क्योंकि मैं आपको बार बार क्या करती हूँ, अभिप्रेरित करती हूँ, मोटिवेट करती हूँ। ठीक है, तो ये ही आज हमारा टॉपिक है और इसी के क्वेश्चन आंसर हमको करने हैं। तो ये थोड़ा सा मैं आपको बता देती हूँ ये क्या होती है, अभिप्रेरणा क्या होती है। तो अभिप्रेरणा अगर हम कहें तो ये एक ऐसी शक्ति होती है, आंतरिक शक्ति होती है, जो किसी भी व्यक्ति को, चाहे वह कैसा भी व्यक्ति हो, उसको कार्य करने के लिए हमेशा प्रेरित करती है। ठीक है, जिससे कि व्यक्ति जो है वो कार्य करने के लिए फटाफट से तैयार हो जाता है। अगर हम थोड़ा सा ये कहें कि ये एक ऐसी कला है जो कि लालच देती है, ठीक है, जो व्यक्ति में किसी कार्य को करने की इच्छा, जिज्ञासा उत्पन्न कर देती है, वही अभिप्रेरणा कहलाती है। और ये एक अदृश्य शक्ति होती है, यानी दिखाई नहीं देती है। अब आप कहें कि अभिप्रेरणा कैसी होती है, हम इसे देख सकते हैं, नहीं देख सकते हैं, इसे तो हम महसूस भी नहीं कर सकते हैं। ये क्या है, ये एक आंतरिक शक्ति होती है जो व्यक्ति को कार्य करने के लिए प्रेरित करती है। तो चलिए देखते हैं हम कि इससे क्वेश्चन जो है वो आप कितने सही कर पाते हैं। क्वेश्चन वन है, अभिप्रेरणा से संबंधित व्यवहार का लक्षण है उत्सुकता, दिवा स्वप्न, भग्नाशाएं या कुसमायोजन। तो यहाँ पर अभिप्रेरणा से संबंधित व्यवहार का लक्षण क्या होगा? तो अगर किसी को अभिप्रेरित किया जाए तो उसके व्यवहार का लक्षण क्या निकल के आएगा? तो यहाँ पर देखिए आंसर बिल्कुल सबका ही सही है, उत्सुकता। ठीक है, क्योंकि दिवा स्वप्न, भग्नाशाएं, कुसमायोजन ये अभिप्रेरणा से संबंधित व्यवहार नहीं है। नेक्स्ट है क्वेश्चन टू, अर्जित प्रेरक के अंतर्गत आते हैं जीवन लक्ष्य व मनोवृत्तियां, मद व्यसन, आदत की व्यवस्था या उपरोक्त सभी। फटाफट से इनका आंसर दीजिए कि अर्जित प्रेरक के अंतर्गत आते हैं जीवन लक्ष्य व मनोवृत्तियां, मद व्यसन, आदत की व्यवस्था या उपरोक्त सभी। तो यहाँ पर जो आंसर क्या रहेगा, बिल्कुल देख लीजिए आप लोग, इसका आंसर रहेगा उपरोक्त सभी, क्योंकि अर्जित प्रेरक क्या होते हैं, वे प्रेरक जो कि सीखे जाते हैं। ठीक है, तो सीखे जाते हैं जीवन के लक्ष्य, मनोवृत्तियां, मद व्यसन, आदत की व्यवस्था, ये सभी क्या है, ये अर्जित प्रेरक हैं। ठीक है, और दूसरा क्या होता है, जन्मजात प्रेरक। मैस्लो के अनुसार प्रेरक दो प्रकार के होते हैं, एक तो होता है जन्मजात प्रेरक, दूसरा होता है अर्जित प्रेरक। और जन्मजात प्रेरक जो कि जन्म से ही होते हैं, जैसे भूख लगना, प्यास लगना, ठीक है, नींद आना, विश्राम करना, ये सब क्या है? ये सब जन्मजात हैं। वहीं अर्जित कौन से होते हैं? जो सीखे जाते हैं, जो आदतें होती हैं, रुचि होती है, जीवन लक्ष्य मनोवृत्तियां होती हैं, ये सभी अर्जित में आएंगे। स्वाभाविक प्रेरक है दंड, पुरस्कार, अनुकरण या प्रशंसा। तो यहाँ पर स्वाभाविक प्रेरक जो है वह कौन सा है? तो जो व्यक्ति में स्वभाव से ही पाए जाएं वही होगा स्वाभाविक प्रेरक। तो बिल्कुल यहाँ पर आंसर क्या रहने वाला है? यहाँ रहेगा अनुकरण। ठीक है, दंड, पुरस्कार या प्रशंसा ये तो दूसरों के द्वारा दी जाती है और ये कैसी होती है? ये सामाजिक प्रेरक होते हैं। अभिप्रेरणा को प्रभावित करने वाले कारक हैं आवश्यकताएं, आकांक्षा स्तर व रुचि, संवेगात्मक स्थिति या उपरोक्त सभी। तो अभिप्रेरणा को प्रभावित करने वाले कारक हैं। तो बिल्कुल सभी ने सही आंसर दिया है कि उपरोक्त सभी जो है वह अभिप्रेरणा को प्रभावित करते हैं। ठीक है, आवश्यकताएं होती हैं, आकांक्षाएं होती हैं, प्रोत्साहन होता है, है ना, उत्तेजना होती है, संवेगात्मक स्थिति होती है, ये सभी अभिप्रेरणा को प्रभावित करते हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन सिक्स, वह कारक जो व्यक्ति को कार्य करने के लिए उत्साह बढ़ाता है या घटाता है उसे क्या कहेंगे? अधिगम, स्वधारणा, अभिप्रेरणा या इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ तो कोई भी गलत नहीं करेगा क्योंकि सभी को पता है कि व्यक्ति के कार्य करने के लिए उत्साह को बढ़ा भी रहा है और घटा भी रहा है, तो ये क्या है? मोटिवेशन है, अभिप्रेरणा है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन सेवन है, ऐसे प्रेरक जो व्यक्ति जन्म के साथ लेकर आता है वह क्या है? जन्मजात प्रेरक हैं, प्राकृतिक प्रेरक हैं, सामाजिक प्रेरक हैं या अर्जित प्रेरक हैं। तो वो प्रेरक कौन से होते हैं? तो जो जन्म के साथ लेकर आते हैं वो कैसे होते हैं? जन्मजात प्रेरक होते हैं। सबका ही सही है। मैस्लो ने दो टाइप के बताए हैं, जन्मजात प्रेरक और अर्जित प्रेरक, याद रखिएगा। थॉम्सन ने कितने बताए हैं? उन्होंने भी दो बताए हैं, स्वाभाविक प्रेरक और कृत्रिम प्रेरक। वहीं अगर गैरेट की बात करें तो उन्होंने तीन प्रकार के बताए हैं, जैविक प्रेरक, जैविक प्रेरक, सामाजिक प्रेरक और मनोवैज्ञानिक प्रेरक, याद रखिएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन एट, कौन सा प्रेरक अर्जित प्रेरक नहीं है? तो यहाँ ढूंढिए कौन सा अर्जित प्रेरक नहीं है फटाफट से।
तो बिल्कुल यहाँ पर आंसर क्या रहेगा? क्रोध। क्रोध क्या है? जन्मजात है। ठीक है, बाकी जो तीनों हैं वो कैसे हैं? अर्जित प्रेरक हैं। अभिप्रेरणा अधिगम का सर्वोत्तम राजमार्ग है, ये कथन किसका है? ये डेफिनेशन किसकी है? गिलफोर्ड की, स्किनर की, गुड की या बर्नार्डी की? तो सभी को पता है इसका सही आंसर, क्योंकि ये जो डेफिनेशन है ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट है और सभी जानते हैं कि इसका सही उत्तर क्या होगा। तो यहाँ पर क्या रहेगा आंसर? आंसर बिल्कुल स्किनर होगा। स्किनर के अनुसार अभिप्रेरणा अधिगम का सर्वोत्तम राजमार्ग है। प्यास एक तरह की चक्रीय आवश्यकता है, अचक्रीय आवश्यकता है, विशिष्ट आवश्यकता है या सामान्य आवश्यकता है। तो प्यास जो है वो कैसी आवश्यकता है? तो ये एक चक्रीय आवश्यकता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन इलेवन, मैकक्लेलैंड का योगदान निम्न में से किस क्षेत्र में सबसे प्रमुख है? संबंध की आवश्यकता, आक्रामकता अभिप्रेरण, उपलब्धि अभिप्रेरण, शक्ति अभिप्रेरण। तो सोचिए फटाफट से इसका सही आंसर। तो बिल्कुल आंसर जो है वो यहाँ होगा उपलब्धि अभिप्रेरण। अगला है क्वेश्चन ट्वेल्व, मूल प्रवृत्ति अभिप्रेरणा सिद्धांत के प्रवर्तक कौन कहलाते हैं? मूल प्रवृत्ति अभिप्रेरणा सिद्धांत के प्रवर्तक फ्रायड व जुंग, कुर्ट लेविन, मैकडूगल या स्किनर। तो यहाँ पर जो आंसर है वो है मैकडूगल। ठीक है, मूल प्रवृत्ति अभिप्रेरणा सिद्धांत जो है वह किसने दिया? मैकडूगल ने दिया। थर्टीन क्वेश्चन है, मोटिवेशन शब्द की उत्पत्ति किस भाषा के शब्द से हुई है? फ्रेंच के, जर्मन के, लैटिन के या कोई? ये अलग से ही ऑप्शन जो है ये बिल्कुल ऐसे ही दे दिया गया है। आप तो फ्रेंच, जर्मन और लैटिन, इन तीनों में से सही आंसर क्या होगा बताइए। और फटाफट से कमेंट ये भी करिए कि मोटिवेशन शब्द की उत्पत्ति किस भाषा से और किस शब्द से मानी जाती है।
तो बिल्कुल सबका ही आंसर सही है, लेटिन भाषा से है। और किस शब्द से मानी जाती है ये आप लोग कमेंट में लिखिएगा। चलिए नेक्स्ट है, ऐसा कौन सा अभिप्रेरणा का सिद्धांत है जो कि संकल्प शक्ति पर बल देता है? ऐच्छिक सिद्धांत, क्षेत्रीय सिद्धांत, शारीरिक सिद्धांत या उपरोक्त सभी। तो कौन सा अभिप्रेरणा का सिद्धांत है जो कि संकल्प शक्ति पर बल देता है? तो यहाँ पर जो राइट आंसर होगा आप सभी ने लगाया होगा, यह है ऐच्छिक सिद्धांत। ठीक है, इच्छा पर है जो कि संकल्प शक्ति पर बल देता है। निम्न में से अभिप्रेरणा का कौन सा स्रोत है? आवश्यकता, चालक, उद्दीपन या उपरोक्त सभी। यह अभिप्रेरणा का कौन सा स्रोत है? या ऐसे भी कह सकते हैं कि अभिप्रेरणा के चरण इसमें से कौन से हैं? तो यहाँ आंसर क्या रहेगा? सभी को आता है ये आंसर, तो जिसे हम अभिप्रेरणा चक्र भी कहते हैं, तो वहां पर ये सभी इसके स्रोत हैं अभिप्रेरणा के। ठीक है, अभिप्रेरणा चक्र में आवश्यकता, चालक जिसे हम अंतर्नोद, प्रणोदन या ड्राइव भी कहते हैं, ठीक है, और उद्दीपन जिसे हम प्रोत्साहन कहते हैं, इंसेंटिव, तो ये तीनों ही अभिप्रेरणा के मुख्य स्रोत हैं। किस विद्वान के अनुसार प्रेरकों का वर्गीकरण जन्मजात व अर्जित है? तो ये मैंने आपको बता दिया है, मैस्लो, थॉम्सन, गैरेट या गेट्स। जल्दी से फटाफट से आंसर बताइए। थोड़ी देर पहले ही मैंने आपको इसका आंसर दिया था कि जन्मजात और अर्जित प्रेरक, इसकी बात कौन करते हैं? तो बिल्कुल सबका ही सही है, सभी का सही है मैस्लो। मैस्लो के अनुसार अर्जित और जन्मजात प्रेरक होते हैं। थॉम्सन के अनुसार कृत्रिम और स्वाभाविक प्रेरक होते हैं, ठीक है, और गैरेट्स के अनुसार जैविक, सामाजिक और मनोवैज्ञानिक प्रेरक होते हैं। मैस्लो के अतिरिक्त किन विद्वानों ने प्रेरकों का वर्गीकरण किया? गैरेट व थॉम्सन, स्किनर, वुडवर्थ या हीथकोट। तो ये भी सभी का ही सही होगा। तो यहाँ आंसर जो है बिल्कुल आज भी सभी आंसर जो हैं वो आप लोगों के सही रहने वाले हैं। तो क्या होगा? गैरेट व थॉम्सन। उपलब्धि अभिप्रेरक अभिप्रेरणा को सर्वाधिक महत्व दिया किसने दिया? गैरेट ने, मैकलीलैंड व एटकिंसन ने, लॉरेंस ने या इनमें से कोई नहीं। तो अभी थोड़ी देर पहले ही इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन था। तो उपलब्धि अभिप्रेरक अभिप्रेरणा को सर्वाधिक महत्व दिया किसने दिया? देखिए चीजें वही रहती हैं, क्वेश्चन घुमाकर पूछ लिए जाते हैं, बस ऑप्शन ही चेंज होते हैं।
जहां कंफ्यूजन होता है। तो आप लोगों की तैयारी बहुत अच्छी है और बहुत ही अच्छा आप लोग एग्जाम में भी करके आने वाले हो। तो उपलब्धि अभिप्रेरक जो है वह अभिप्रेरणा को सर्वाधिक महत्व किसने दिया? बिल्कुल ऑप्शन नंबर बी है, मैक्लीलैंड व एटकिंसन ने। चलिए, तो इन अठारह में से कितने क्वेश्चन का आंसर आप लोग सही कर पाए हैं आपको ये बताना है। और इसके साथ ही नेक्स्ट जो टॉपिक होगा जिसका हम टेस्ट करने वाले हैं, आप लोग पढ़ के आइएगा, शिक्षा का अधिकार अधिनियम दो हज़ार नौ। ठीक है, शिक्षा का अधिकार अधिनियम दो हज़ार नौ R T E दो हज़ार नौ। इस टॉपिक को आप लोग याद करके आइएगा, टेस्ट होगा इसका। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में टेस्ट के साथ। Thank you.